हेलो स्टूडेंट्स, SP Academy रावला के ओनलाइन प्लेट फोरम यानि ओनलाइन क्लासेंज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम पढ़ेंगे इंग्लिस और हिंदी मीडियम कक्षा पांच की हिंदी की पुस्तक हिंदी विश्य का लेसन नमबर च्यार तेवहारों का देश यानि कि भारत भूमी के बारे में भारत देश के बारे में इसमें वर्नन किया गया है कि हमारे देश में बहुत सारे तेवहार मनाई जाते हैं इसलिए भारत को तेवहारों का देश भी कहा जाता है यानि कि तेवहारों का देश विभिन उच्छा या विभिन तेवहार मानाने के बारे में कहा जाता है जैसे कि कहवत भी है साथ वार नो तेवहार यानि कि यहां साथ दिनों में ही नो नो तेवहार आ जाते हैं आर्था भारत में बहुत सारे तेवहार मनाए जाते हैं इसलिए दिखा जाता है साथ वार नो त्योहार है ना तो पड़ते हैं लेसन को हुलसरह माटी का कंकन उम्र रही रसधार है त्योहारों का देश हमारा हमको इससे प्यार है मन भावन सावन आते ही हर याली छा जाती है राखी के दिन बहन खुशी से फूली नहीं समाती है घर बाहर जूले ही जूले गाते रागमल हार हैं तेवहारों का देश हमारा हमको इसे प्यार है आजादी के दिवस्ति रंगा घर घर पर लहराता है वीर शहीदों की गाथाएं हमको याद दिलाता है मन भावों से भर जाता है मा की जैजै कार है तेवहारों का देश हमारा हमको इसे प्यार है आता है हर वर्षद शहरा हो थे खेल तमाशे हैं दीवाली पर दीपदान फुल जड़ियां खील बताशे हैं धूम दड़ा के और पटाखों की कैसी भरमार है तेवहारों का देश हमारा हमको इसे प्यार है तो यह हमने पड़ा लेसन तेवहारों का देश अब इसका सरलारत करती है इसकी हिंदी इसको अर्थ करती है किस परकार से हुल्स रह माटी का कनकन या हुल्सना का अर्थ होता है परसन होना हुल्सना हुल्सना का मतलब होता है परसन होना खुश होना माटी का कनकन माटी का कनकन जो मिट्टी का कन-कन है एक-एक टुकड़ा है एक-एक अंश है वो क्या हो रहा है परसन हो रहा है भहुती ज़्यादा खुश हो रहा है हुल्स रहा माटी का कन कन जो मिट्टी का एक एक कन है मिट्टी का एक एक अंश है मिट्टी का एक एक टुकड़ा है वो हुल्स रहा है हुल्स रहा का मतलब हो रहा है बहुती ज़्यादा परसन हो रहा है खुश हो रहा है क्योंकि उमड रही रसधार है तो माटी का कनकन है वो बहुती ज़्यादा परसन हो रहा है और रस की धारा क्या हो रही है लगातार बह रही है रस की धारा बह रही है तेवहारों का देश हमारा हमको इससे प्यार है जो हमारा जो भारत देश है वो तेवहारों का देश है बहुत सारे तेवहार इसमें मनाए जा रहे हैं मनाए जाते हैं प्रति दिन हमको इससे प्यार है इसलिए हमको इससे क्या है प्यार है बहुती ज़्यादा प्रेम है किस से भारत देश से क्यों प्रेम है क्योंकि इसमें बहुत सारे तेवार मनाए जाते हैं और तेवारों के दौरान मिट्टी का प्रते कंड कंड उमरता है हुलुसता है अर्था बहुती ज़्यादा परसन होता है और उमर रही रसधार है और परसंता की धारा भी बहती है अर्था बहुत ज़्यादा रस की धारा बहती है अर्था बहुती ज़्यादा लोग परसन होते हैं इसलिए हमको भारत भूमी से भारत देश से क्या ह प्यार है वी अगे है मन भावन सावन आते ही हरी आली इछा जाती है मन भावन मन को भाने वाला मन को अच्छा लगने वाला सावन सावन मास हिंदी महिनों के नुसार पांचवां महिना है भी पहला चेत्र दूसरा वेसा फिर जेसेट फिर असाड और चो पांचवां स्रावन तो स्रावन महिना आते ही मन को भाने वाला महिना सावन आते ही हरियाली चा जाती है चारों तरफ हरियाली ही हरियाली चा जाती है क्योंकि इस यानि कि रक्षा बंदन का तेवहार भी आता है रक्षा बंदन के दिन बहन खुशी से फूली नहीं समाती है जो राखी का तेवहार आता है राखी का दूप समनाते हैं हम उस दिन बहन खुशी से फूली नहीं समाती है यानि कि बहन बहुती ज़्यदा परसन होती है क्योंकि वह अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती है रक्षा शुत्र बांधती है और अपने भाई से प्रण करवाती है कि वह उसकी आजीवन क्या करेगा रक्षा करेगा उसकी सुरक्षा करेगा तो इसलिए कह रहा है राखी के दिन बहन खुशी से यानि की रक्षा बंदन के त फूली नहीं समाती है फूली नहीं समाना अर्था बहुत ज्यादा परसन होना गर बाहर जूले ही जूले गाते राग मलहार हैं मलहार होता है क्या होता है मलहार वर्षा रीतू में गया जाने वाला एक राग तो क्या है गर बाहर जूले ही जूले घर और बाहर लोग क्या है स् मास में क्या करते है जूले जैसा की देखो इस चित्र में भी दिखाई दे रहा है इस चित्र में दिखाई दे रहा है दिखाई दे रहना भी क्या है जूले तो घर बाहर जूले ही जूले घर और बाहर लोग पेड़ों पे क्या बना लेते हैं जूले बना लेते हैं क्या बनात मलहार एक राग है जो किसके दौरान वर्सारीतू के दौरान गाया जाता है तो स्रावन के मास में घर बार जूगले जूले ही जूले पढ़ जाते हैं और लोग क्या करते हैं मलहार राग मलहार राग अर्थात वर्सारीतू में गाया जाने वाला एक राग गाते हैं और इसलिए कहरे कभी तेवहारों का देश हमारा देश कैसा है तेवहारों का देश हमारा देश कैसा है तेवहारों का देश हमारा इसलिए हमें इससे क्या है बहुत ज़्यादा प्यार है अर्था देश से हम बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं भी आगे है आजादी के दिवस तिरंगा घर घर पर लहराता है वीर शहीदों की गाठाएं हम को याद दिलाता है फिर आजादी के दिवस आजादी के दिवस यानि की पंद्रह आगास्त जैसा कि आज हम मना रहे हैं पंद्रह आगास्त है ना तो इस आजादी के दिवस तिरंगा तिरंगा का मतलब है तीन रंगों वाला सब से उपर केसरिया बीच में सफेद और नीचे ही नीचे हरा केसरिया बनिदान का प्रतीक सफेद रंग, शांती का प्रतीक हरा रंग, हर्याली का प्रतीक तो आजादी के दिन आजादी के दिवस दिवस का मतलब होता है दिन आजादी के दिन है वो क्या लहराता है भी तिरंगा घर घर पार ला रहता है और हमारे परते एक घर में अंदर घर के अंदर हम क्या करते हैं तिरंगा लहराते हैं जैसा कि देखो इस चित्तर में भी दिख क्या कर रहे हैं प्रेड कर रहे हैं तो इस परकार ये देखो जंडा भी दिखाई दे रहा है चितर के अंदर तस्वीर के अंदर है ना तो आजादी के दिवस दिवस का मतलब होता है दिन आजादी के दिन तिरंगा घर घर पर लाराता है घर घर में क्या लहराया जाता है तिर उनकी कहानिया हैं हमको याद दिलाता है उनकी कहानिया किस परकार से हम भारतिय लोगों ने सवतंतरता के लिए प्रयास किये और भहुती ज़्यादा प्रयासों के बाल हमें जाके क्या मिली सवतंतरता प्रापत हुई क्योंकि हम किसके गुलाम थे अंग्रेजों के गुलाम थ और हमें किस परकार बड़ी ही कठनाईयों के साथ, बड़ी ही मुश्किलों के साथ, हमारे युवा लोगों ने अपनी कुर्बानियां दी, अपने देश के लिए सहीद हुए, तब जाकर कहीं ये हमें सवतंतरता प्रापत हुई है, तो उन वीर शहीद जो क्या हुए हैं, हमा हमारे देश के लिए सहीद हुए हैं, हमारी सवतंतरता के लिए सहीद हुए हैं, उनकी जो गाथाएं हैं, उनकी जो कहानियां हैं, हमको याद दिलाता है कौन तिरंगा जंडा मन भावों से भर जाता है मन भावों से भर जाता है मां की जैजैकार है तो उनकी याद में हमारा जो मन है वो भावों से स्त्रद्धा से आदर से सम्मान से क्या हो जाता है भर जाता है और मां की जैजैकार है और हम भरत माता की जैजैकार करते हुए इसकी भारत माता की जय जय कार करते हुए, उसकी जय करते हुए क्या करते हैं, जय करते हैं, अर्थात हमारा मन स्रद्धा से भर जाता है, और हम सभी भारत माता की क्या करते हैं, जय बोलकर परसंता व्यक्त करते हैं, अपनी खुशी व्यक्त करते हैं, इसलिए कवी ने कहा है, तेवहारूं का देश हमारा हमको इससे प्यार है जो हमारा जो भारत देश है वो तेवहारूं का देश है और हमको इससे बहुत ज़्यादा प्यार है तो दुबारा फिर देख लेते हैं उलस रहा माटी का कंड कंड उमड रही रस्दार है बुलस रहा अर्थात परसन हो रहा है जो मिट्टी का एक एक कन है वो भूती ज़्यादा परसन हो रहा है और रस रूपी धारा अनंद रूपी धारा बह रही है त्यवारू का देश हमारा हमको इससे प्यार है गया कि ये भरत जो देश है वो त्यवारू का देश है और हमको इससे क्या है प्यार हैं। होना में क्या हती है नई नई पतियां नई नई पेड़्पोदे उगते हैं अर्था चारों तरफ हयाली ही हरेली अच्छा जाती है और उसी दोरान कौन सा तेवा दै रक्शाबंदन का तेवार आता है उस दिन बैेंद क्या होती है उसके ज्यादा खुश होती है अर्थात खुशी से फूली नहीं समाती है अर्थात वो बहुती ज्यादा प्रसंद होती है क्योंकि यह अपने भाई से रक्षा करने का वचन लेती है और उसके हाथ पे रक्षा सुत्र बांती है और उसकी भी लंबी उमर की क्या करती है कामना करती है गर बाहर जूले ही जूले गाते राग मलहार हैं घरों और बाहर पेड़ों पेड़ पोधों पे क्या हो जाते हैं बड़े बड़े पेड़ों पे जूले बनाए जाते हैं जैसा कि चितर में दिखाई दे रहा है और गाते राग मलहार हैं और इस्त्रियां और पुरुष सभी एकटे होकर मलहार रूपी राग गाते हैं, मलहार राग होता है वर जो वर्षा रीतु में गया जाने वाला एक राग है अर्थात, लोग भगवान से प्राइटना करते हैं कि बारिस ज्यादा से ज्यादा करें, तेवहारों का देश हमारा हमको इसे प्यार है, जो भारत देश है, वो तेवहारों का देश है, इसलिए हमें अपने भारत देश से, अपने भारत राष्टर से क्या है, बहुत ज्यादा प्यार है, अर्थात, प्रेम है, आजादी के दिवस तिरंगा घर-गर परला रहता है और फिर आजादी का दिवस आजाता है 15 अगस्त है ना 15 अगस्त इस दिन हमारे क्या होती है हम आजाद हुए थे अंग्रेजों की गुलामी से सवतंत्र हुए थे तो आजादी के दिवस आजादी के दिन हम तिरंगा लहराते हैं परतेग घर में तो परतेग घर के दर अंदर आजादी के दिन हम यानी की 15 अगस्ट को घर-घर पर हम तिरंगा तंतरता के लिए सहीद हो गए उन शहीदों की गाताई उनकी कहानियां हमको ये याद दिलाता है मन भावों से भर जाता है मन भी क्या होता है भावों से परसन हो जाता है श्रदा भाव से भर जाता है और मा की जय जय कार करते हैं और बड़ी परसंता के साथ हम अपनी मा की अर्थात भारत भूमी की जय जय कार करते हैं अर्थात उसकी परसंता के गीत गाते हैं इसलिए कह रहा है कभी तेवहारों का आदेश हमारा हम को इससे प्यारा जो भारत देश है वो त्योहारो का देश है और हमें इस देश से न हमें कि कुछ te equal का जादा प्यार हैT तो आज के लिए students इतना ही तो इसमें से कुछ question हैं तो वो आपको और माया नहीं कि तेवारों का देश किसे कहा जाता है अजादी के दिन तेरंगा किस बात की याद दिलाता है और गंतंतर दिवस और सवतंतर दिवस का मनाया जाता है तो ये भी आपको करने हैं तो आज के लि धन्यवार जै हिन जै भारत